इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lodoz 2.5 Tablet दो दवाओं से मिलकर बना है, जिसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में किया जाता है। यह रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है जब एक भी दवा प्रभावी नहीं होती है। यह भविष्य में किसी भी दिल के दौरे और स्ट्रोक की संभावना को कम करने में भी मदद करता है। रात में बार बार पेशाब आने से बचने के लिए Lodoz 2.5 Tablet को खाने के साथ या खाने के बिना सुबह के समय लिया जाता है। जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। यदि आप अच्छा महसूस करते हैं तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें, क्योंकि उच्च रक्तचाप के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्थ आहार खाने से भी आपके रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। मतली, कब्ज, दस्त और थकान इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी आपको परेशान करता है या खराब हो जाता है या दूर नहीं जाता है। मांसपेशियों की कमजोरी, शुष्क मुंह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय खूब सारे तरल पदार्थ पिएं। निम्न रक्तचाप के कारण चक्कर या सिरदर्द हो सकता है, लेकिन यह समय के साथ ठीक हो जाता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेष रूप से वे जो उच्च रक्तचाप या हृदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको अपना रक्तचाप, गुर्दा समारोह, रक्त शर्करा का स्तर और पोटेशियम या मैग्नीशियम जैसे लवण के स्तर की नियमित जांच करवानी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।